हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। ये मैंने फ्राई पैन ले लिया है, उसमें चार से पाँच चम्मच तेल डाल दिया और ये एग मैंने थोड़ा सा मसाला, धनिया, मिर्ची, नमक लगा के रखे हुए थे और इनको इसमें ऐड कर दिया है, तेल में डाल दिया है। अब बढ़िया से इनको मैं पका रही हूँ। ये देखिए आप, ये जब तक बहुत अच्छे से रोस्टेड नहीं हो जाते हैं, एकदम से ब्राउन कलर इनका नहीं हो जाता है, तब तक इनको फ्राई करते रहेंगे। और ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। और मैंने ये रेसिपी बहुत ही ईजी तरीके से बनाई है, आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं, आपको अच्छा लगेगा। और पता है इस रेसिपी का मेन मोटिव क्या है कि सर्दियाँ हैं, कहीं हम लोग रेस्टोरेंट जाना नहीं चाहते, इसलिए घर में बैठ कर ही बनाइए और सर्दियों का मज़ा लीजिए, क्योंकि ये विंटर वाली रेसिपी है, गर्मियों में आप इसे नहीं खा सकते, नुकसान करता है। ये देखिए हमने हम उसी तेल में हमने अपना जीरा डाल दिया, थोड़ी सी हींग डाल दी, ये देखिए, और बस इसको हल्का सा फ्राई कर लिया। और फिर इसके बाद ये एक बे ऑफ लीफ ले ली है और एक रेड चिली, ये साबुत लाल मिर्ची ली है, इसको भी इसमें फ्राई कर लेंगे हल्का सा। और ये डाल दिया हमने अपना अदरक और लहसुन का पेस्ट, ये होममेड है, हमने घर में बना के रखा है इसको। और इसको भी बढ़िया से फ्राई कर लेंगे ताकि लहसुन की स्मेल ना आए। और ये मैंने प्याज लिया है, दो प्याज लिया है करीब, एक भी ले लेते तब भी हो ही जाता। और इसको भी बढ़िया उसमें ऐड कर दिया और इसको भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। लाइक दिस थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, हल्दी, धनिया, मिर्ची, एज़ यूजुअल जो हमारे मसालदानी में होते हैं वही सब थोड़े थोड़े से मसाला ऐड कर देंगे इसमें। ये देखिए हल्का सा नमक और बस इस मसाला को भी थोड़ा सा पका लेंगे दो मिनट के लिए। सब कुछ हाई फ्लेम पर ही रखना है, ना फ्लेम लो करना है ना कुछ। और ये मैंने जब तक टमाटर अपने चॉप कर लिए जब तक जो प्याज थी वो फ्राई हो रही थी। ये देखिए ये बढ़िया टमाटर इनको भी फ्राई कर लिया। और ये थोड़ी सी मटर मैंने ऐड की। अब सर्दियाँ हैं तो मटर आ रही है भाई, विंटर स्पेशल है तो वो तो डालना बनता ही है हर एक ग्रेवी में। तो ये थोड़ी सी मटर ऐड की है। और ये देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बन रही है। आप भी बनाइए, ट्राई करिए, मुझे लाइक करिए, <laughs> शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरे चैनल पर बने रहिए ताकि मुझे अच्छा लगे। और ये जो हमने एग अपने फ्राई करके रखे थे इनको दो मिनट तक ढक के पका लेंगे थोड़ा सा, ताकि ग्रेवी जो है उसका टेस्ट इन एग के अंदर चला जाए। ये देखिए हमारी egg curry बनके तैयार हो गई है। खाइए, खिलाइए, खुश रहिए और बनाते रहिए कुछ नया नया जैसा मैं बनाती हूँ मेरे साथ। चलिए, thanks for watching, bye bye, take care, bye bye.